अब कभी नई छूटेंगे आपके फेवरेट टीवी शोज जी फाइड के साथ बिल्कुल फ्री लर्ट कर रहे हो अब ही तो शुरू भी नहीं किया औरेडी प्यार तो नहीं हो गया तुम्हें मुझसे अब मुझे तो यह बात समझ नहीं आती कि तुम्हें क्यों नहीं समझ आता है कि मैतरी तुम्हें अपने अंभूटे के नीचे दबा करना चाहती है शादम नंदिनी दूसरे कंदे पर बंदूग रखे चलाना बंद करो तुम आज नंदिश यह इसले निया क्योंकि छे साल में मैत्री ने जैसा उसे प्यार दिया रोज तुम पूरे दिन में उसे चे मिनट नहीं दे पाती हो यार असू वाव अशिष वाव तुम ना पहले डिसाइड कर लो कि तुम मेरे पती हो यह अफिर उस मैत्री के वकी नंदू नहीं ताइजी नहीं पापा आप सब लोग भी इसी घर में रहता है ना क्या आपको ऐसा लगा कि मैं नंदिश से प्यार नहीं करती ना ना बिटा यह जो मैत्री नंदिश के लिए करती थी वो सब मैं नहीं कर पा रही हूँ हर मा जो अपने बच्चे के लिए करती है वो सब मैं नंदिश के लिए कर रही हूँ तो मुझे यह समझ नहीं आथा कि मुझे क्यों किया चाता है मैत्री से हर बार तो अब क्या आस्मान से चान सितारे तोड के लिए क्या हो किया हुआ। तुम चान सितारे तोड भी लाओगी ना? तब भी कोई फरख निये बढ़ने वाला यूजा वाला? तो कि तुम नंदिश ने प्यार हो सबने पास दाने क्ले नहीं मैत्री से दूर रखने के लालच जेती हो और प्यार और लालच के बीच में जब लडाई होती है ना? तो जीत हमेशा प्यार की होती है इसलिए आज दंदिश वहा है मैत्री के साथ, तुमारे साथ नहीं अर्शिष, अर्शिष क्या बोल रहा है तू? क्या गलत बोल रहा हूँ पापा? छे साल का बच्चा आदी राथ को घर चोड़के चला गया कुछ तो गलत कर रही होगी तुम नंदिनी? अर्शिष, अर्शिष गलत कर रहा हूँ उसकी बचा मैं नहीं हूँ उसरी समझे तुम? तुम्हारे साथ जोग गलत हो रहा हूँ उसकी जिम्बताव सिर्फ तुम लों नंदिनी और तुम खुसको ने देखोगे रहा हूँ कौन गजी कर रहा हूँ कौनी सारा बलें बस मुझ पर ही डालना होता है तुमको मैं क्या करता हूँ साल सो जा तुम दरो अजय करता है तुम दोनों नंदिसके माबाप हो वो तुम दोनों का एटा है एक डुसते का मूँ नोचने के बजाए एक डुस्रे के हाथ पकड़ो मेता एक साथ मिलके समझदार हिसे अपने बेटे की परवरिस करो पराशिष मेरे साथ चलो तु मेरे साथ चलो अज़ए अर्ण थपती हुई धर्ती जब जुलस्ती है, तो भगवान इंदर को भी बर्साथ करनी पड़ती है अब हमें अपने परिवार के लिए भगवान इंदर भरना पढ़ेगा प्रबू और अपने मज्चों के रिस्ते पर हमें बर्साथ जरनी पड़ेगी अन्ना इन दोनों का रिस्ता जुलस से राख हो जाएगा प्रपूर राख हो जाएगा हमारे कुन्वे की, हमारे परवार की जिम्मेदारी हमने वैसा से लिये और अब भी हम इस जिम्मेदारी निखाएं